नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में हमारे चैनल को सब्सकाइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाईए दोस्तों चार नवंबर को कार्तिक मास की पुर्णिमा आ रही है और दोस्तों कार्तिक मास की पुर्णिमा के दिन भगवान विश्णू की कुछ खास उ विनत्ती है कि इस कथा को आप ध्यान से और पूरा सुनिएगा ताकि आपको कथा का फल प्राप्त हो सके दोस्तों लाइक और शेल जरूर कीजिएगा ताकि आपके लाइक हमें आगे बढ़ने की प्रेणा दें और हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो ला सके तो हम तीसरा अध्याय शुरू करते हैं दोस्तों श्री सूत जी बोले श्रेश्ट मुनियो अब मैं आपके आगे की कथा कहूंगा आप लोग सुने प्राचिन काल में उलका मुक नाम का एक राजा था वो जित्यंद्रिये सत्यवादी तता अत्यंत बुदीमान था वो अनों से संपन तथा पति परायना थी राजा एक दिन अपने धर्मपति के साथ भद्र शिला नदी के तटपर सिरी शत्य नरेन का व्रत कर रहा था उसी समय वाइपार के लिए अनेक परकार की पुष्कल धनराशी संपन एक साधू नाम का बनिया वहां आया भद्र नदी के तटपर भवनाव को इस्तापित कर वो राजा की समिप गया और राजा को उस वरत में तिक्सित देकर विनेपूरग पूचने लगा शाधू ने कहा राजन आप भक्ति युग्ध चित से या क्या कर रहे हो किरिप्याय वो सब बताईए इस समय में सुनना चात्या हूँ राजा बोले इस शाधो पुत्रादी की प्राप्ति की कामना से अपने बंदु बांदों के साथ मैं अतुल तेज संपन भगवान विष्णु का वरत एम पूजन कर रहा हूँ राजा की बात सुनकर शाध्दू ने आदर पूरुक कहा राजन इस विषय में मुझे सब कुछ विस्तार से बतलाईए आपके कतना नुशार मैं वरत एम पूजन करूँगा मुझे भी संतती नहीं है इससे अवसे ही संतान पूरुक अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतान परदान करने वाले इस सत्य वरत को विष्तार पूरुक बताया तता जब मुझे संतान प्राप्त होगी तब मैं इस वरत को करूँगा इस बरकार साध्वू ने अपनी भार्या लिलावती से कहा एक दिन उसकी लिलावती नाम की सत्य साध्वी भार्या पती के साथ आनंद चित रितु कालिन धर्माचरण में परवर्त हुई और भगवान सत्य नारण की करपा से उसकी पत्ने ही ने गरब धारण किया दस्वे मैने में उसने कन्या रतन की उत्पती हुई और वो शुक्ल पक्स के चंदरम की भाती दिन परती दिन बढ़ने लगी इस कन्या का कलावती नाम रखा गया इसके बाद एक दिन लिलावती ने अपने स्वामी से मदुर वार्णे में कहा आप पूरों में शंकलित श्री सत्य नर्यन के वर्थ को क्यों नहीं कर रहे हो सादू बोला पीरिये इसके विवा के समय वरत करूंगा इस प्रकार अपनी पती को भली बाती और अपनी पतनी को भली बाती आस्वत कर वो वैपार करने के लिए नगर की और चला गया इधर कन्या कल्यावती पिता के घर में बढ़ने लगी धिरे धिर्मग्य सादू ने नगर में सक्यों के साथ कीड़ा करती हुई विवकन्या को विवाय योगी देखकर आपस में मंतरना करके कन्या विवाय के लिए स्रेष्ट वर का अन्वेंसर करो ऐसा दूद से कहकर शिगरी उसे भेज दिया उसकी आग्या प्राप्ट करके दूद कांचन नामक नगर में आ गया और वहां एक वनिक का पुत्र लेकर आया उस सादू ने उस वनिक के पुत्र को शुंद्र और गुणों से संपन देकर अपन वरत भूल गया पूरू शंकल्प के अनुसार विवा के समय वरत नगर करने के कारण भगवान उस पर रुष्ट हो गए कुछ समय के पच्चात उसने अपने वैपार करम में कुष्ल और सादू बनिया काल की प्रिणा से अपने दामाद के साथ वैपार करने के लिए समूद में गए इसी समय भगवान स्री सत्यकार नार्याण ने उसे भरष्ट परतिग्य देखकर इसे दारुन कठिन और महान दुख प्राप्त होगा ये श्राप दे दिया एक दिन एक चोर राजा चंदर केतु के धन को चुरा कर वहीं आया जहां दोनों वनिक रहते थे वह अपन राजा के धन को देखकर वे धूत उन दोनों वनिक पुत्रों को बांद कर ले आये और हर्ष पूरग दोड़ते हुए राजा से बोला परवो हम दो चोर पकड़कर लाए हैं इन्हें देखकर आप आग्या दे राजा से आग्या से दोनों शिक्र ही दर्ड़ता पूरग बा भगवान कारागरव में डाल दिये गए बहन सत्यदेव की माया से किसी ने उन दोनों की बात नहीं सुनी और राजा चंदर केतुने दोनों का धन भी ले लिया भगवान के शाप्षे वनेक के घर में उसकी पत्नी थी अत्यंत दुखित हो गई और उसके घर में सारा का सारा जो धन था वो चोर ने चुरा लिया लिलावती सारीरिक और मांसिक पिडाउं से युक्त भूक और प्रास से दुखियों अनकी चिंता से दर-दर भटकने लगी कलावती कन्याबी भोजन के लिए इदर उदर परती दिन गूमने लगी एक दिन भूक से पीडित कलावती एक ब ऑफ सुन्या पर घर चली गई माता ने कलावती कन्या से प्रेम अन्वे बूर्बग पुचा पुत्री रात में तु कहां रूक गई ती creation मन्में क्या है चिंद्ध माता से का मा मैंने एक ब्रामण के घर में मनुद्ध परदान करने वाला वरत देखा है कन्या की उस बात को सुनकर वह बने की भार्या वरत करने को उद्दत हुई और पर्शन मंद से उत्साद्वी के बंदू बादों के साथ भगवान से चैने सत्य नारण की वरत गिया इस प्रकार की प्रात्ना भगवान आप हमारे पती और जामाता के अपराद को समा करें वे दोनों अपने घर सिग्र आ जाएं किस वरत से भगवान सत्य नारण पुनसंतुष्ट हो गई तता उन्होंने निरपस्रेष्ट चंद्रकेतु को शौपन द थोड़ दो वो सारा धन भी दे दो जो तुमने इन दोनों से ले लिया है अनित्था राज्य धन पुत्त्र सहीद तुमारा सरुनास हो जाएगा राजा ने शौपन में ऐसा करकर भगवान सत्य नारण अंतर ध्यान हो गए इसके बाद प्रात्यकाल राजा ने अपने शभा कि दोनों माझन को बंदन मुक्त करकी राजा के सामने लाकर विनै rozp बोले महाराज बेड़ी बंदन से मुक्त होने लाये हैं इसके बाद दोनोत माझन प्रॉट्रस्त को प्रणाम करके अपने पूर्ण वरतान इस्तमन करते हुए कोच न बोल सके राजा ने वनिक पुत्रों को देखकर आधर पूरक कहा आप लोगों को प्रादबस्त ये महान दुख प्राप्त हुआ है इस समय अब कोई भय नहीं है ऐसा करकर उनकी बेड़ी खुलवा कर शोर करमादी करवाया राजा ने वस्त्र अलंकार देखकर उन दोनों वनिक पुत्रों को संतुष्ट गिया तता सामने बुला कर वानी द्वारा अत्यदिक आनंत किया पहले जो धन लिया था उसका दुगुना देखकर उसके बाद का सादो अब आप अपने घर को जाएं राजा को परणाम करके अपने घर की और प्रस्थान किया दोस्तों हमारे तीसरे अध्याय का यहां समापन होता है चौता अध्याय प्रारम होता है श्री शूत जी बोले सादू बनिया मंगला चरण कर और ब्रामनों को धन देकर अपने नगर के लिए चल पड़ा सादू के कुछ दूर जाने पर भगवान भगवान सत्यनारेन की उसकी सत्यत्ता की परिक्षा के विशे में जिग्यासा होई सादो तुमारी नाव में क्या वरा है तब धन के मद में चूर दोनों माजनों ने अव हेलना पूर घस्ते हुए कहा दंडिन क्यों पूछ रहे हो क्या कुछ दर्वे लेने की समूदर की समिप बैठ गए दंडि के चले जाने पर नित्य किरिया के पच्चात उत्राई हुई दर्थार्त जल के उपर की गई उठीवी नौका को देखर शाद्यू अत्यंत आचरिया में पढ़ गया और नाव में लता पता आती देखकर मुर्चित हो परत्वी पर गिर बड़ा सच्चत होने पर वनिक मुत्र चिंतित हो गया उसके बाद उसके दमाद ने इस प्रकार का आप सोक क्यों करते हैं दंडी ने शाप दे दिया हैं इस्तिति में वहीं चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं इसमें संचे नहीं अंतर उन्सी की शरण में हम चलें वहें मन की इच्छा पूरी होगी धमाद की बात सुनकर सादू बनिया उनके पास गया और वहां दंडी को देखर उसना कहा भक्तिपूर को ने प्रणाम किया तता आदक पूरु कहने लगा कि मैंने जो कुछ भी किया है वो मुझे समा करें ऐसा कहकर वह बारंबार प्रणाम करके शोक भगवान के आगे हाथ जोड़कर माफी मांगने लगा दोस्तों ऐसा करने से भगवान उससे खुश हो गए और भगवान ने उसको अशिरवात दिया भगवान हरी से अभिष्ट वर्त परदान करके वह अंतरद्यान हो गए उसके बाद सादू अपनी नोका में चड़ा और बनिया ने अपने दमाज से कहा वो देखो मेरी रतन पूरी नगरी दिखाई दे रही है इसके बाद उसने अपने धन के रक्सत दूद को अपने आने का समाचार देने के लिए अपनी नगरी में भेजा इसके बाद उस दूद ने नगर में जाकर सादू की पतनी को देखकर हाथ चोड़ कर परणाम किया और कि लिए कहा सेड़ी अपने दमाद और बंदु वर्गों के साथ बहुत सारे धंधाने से संपन होकर नगर के निकट आये हैं दूद के मुख से ये बात सुनकर आनन से वियल हो गई और उस शादु ने स्री सत्यनर्यन की पूजा करके अपनी पुत्री से कहा मैं शादु के दर्शन के लिए जा रही हूं तुम शिग्रा हो माता का ऐसा वचन सुनकर वरत को समाब्त करके परशाद का परित्या कर वो कलाबती भी अपने पती का दर्शन करने के लिए चल पड़ी इससे भगवान सत्यनार्यन नराज हो गए उन्होंने उसके पती को और नोका दन के साथ हरण करके जल में डुबो दिया इसके बाद कलाबती कन्या अपने पती को न देख शोक से रोती भी परती पर गिर पड़ी नाव का दर्शन कर कन्या को दुखी देख सादू बनिया सोचा ये क्या अचरिय हो गया नाव का संचलन करने वाल लगी कलावती कन्या भी अपने पती के नस्ट हो जाने पर दुखी हो गई पती की बादु का लेकर उनका अनुगर्वन करने के लिए उसने मन में निच्चे किया दोस्तों भगवान सत्यनरण ने तब आकास से आकास वानी हुई तुमारी कन्या परशाद छोड़कर अपने प शाद गरण किया पुन आकर सवजनों तता अपने पती को देखा तब कलावती कन्या ने अपने पिता से का अब तो घर चलें विलम क्यों कर रहे हैं कन्या की बात सोनकर वनिक पुत्त्र संतुष्ट हो गया और उसके बाद पुर्णिमा तता सक्रांति पर्वापर भगवान सत्य नर्ण की पूजा सुनने लगे तो दोस्तों हमारा चौता अध्याय यहीं समाप्त होता है पांचवा अध्याय शुरू होता है श्री सूत जी बोले श्रेश्ट मुनियो अब इसके बाद मैं दूसरी कता कहूंगा आप लोग जरूर सुने अपनी परजा का पालन करने म तत पर तुग दवज नामक एक राजा था उसने सत्य देव के साथ परसाद का परित्याग करके जो दुख प्राप्त किया सत्य देव के परसाद के पतरित्याग करने से एक बाद वह वन में जाकर वहां बहुत से पशूओं को मार कर वट वरस के नीचे आया वहां उसने दे पूजा के बाद सभी गोपगर्ण भगवान का प्रशाद राजा के समिप रखकर वहां से लौट आए इच्छा अनुसारों सभी ने भगवान का प्रशाद ग्रण किया इदर राजा को प्रशाद का प्रत्या करने से बहुत दुख हुआ उसका संपुन धन धाने और सभी 100 पुत्र नश्ट हो गए राजा के मन में ये निच्छे किया कि अवश्य भगवान सत्य नारेण ने अमारा नाश कर दिया है इसलिए मुझे वहां जाना चाहिए जहां स्री सत्य नारेण का पूजन हो रहा था ऐसा करके राजा वापस वहां चला गया जो भी वक्ति इस दुल्यव सत्य नारेण वर्त को करता है तब तब वो सारे शुको को भोगता है अजने भगवान सत्य नारेण की पूजा की और वापस पुत्र धन और पुत्र और धन से संपन हो गया दोस्तों कल्योग में तो भगवान सत्य नारेण नाम से भी कहते हैं दोस्तों इस पूजा को इस वरत को करने से आपके सभी दुखों का नाज होता है तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए